नमस्कार दोस्तों है केशब खेरा और आज हमारे पास आया है शाओमी का हाली में लाउंच वह फ्लैक्शिव फोन अब क्योंकि ये चाइना यूनिट है इसलिए इसमें गूगल प्ले स्टोर नहीं जिया अब शुरू करते हैं डिजाइन से तो आप जब इसको देखेंगे तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगा पूरी तरह से कर्वड बॉडी फोन है ग्लास बॉडी है और काफी कॉंपाक हारा कि ये शाओमी मी 5 जैसा लगता है लेकिन इसके स्पेक्स एकदम अलग है इस फोन में दिया है 5.15 इंच का फॉल एच्टी डिस्प्रेट लेटेस्ट कॉलकॉंग स्नापड़न एक थर्टीफाइट सर्फ 6GB ग्राम 128GB का स्टोरी वेरियंट इसका 64GB स्टोरी वेरियंट आता है साथ ही साथ आपको बता दूँ कि इसका एक सेरेमिक वेरियंट भी है जो कि 256GB स्टोरेट से लेस है पर उसकी लॉंच इंफरमेशन अभी तेक हमारे पास नहीं आई इसके लावा इसके नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि होम बटन यह है जो कि फिंगर प्रिंट नोगा पर अधारेता है और काफी स्मूध है अब क्योंकि इसकी USB का कैमरा है इसलिए आपको बता दूँ कि इसमें एक जूम लेंज है और दूसरा वाइड एंगल लेंज है जैसा कि आपने आईफोन 7 प्लस में देखा था साथ इसमें एक पोर्ट्रेट मोड भी मिलता है ज और आल ये काफी अच्छा फोन है और हाद में पकड़ने में आपको एक अच्छा हैसास भी देगा इसके पोर्ट पेस्मेंट से एक रेगुलर अंडॉड फोन की तरह ही है और इसमें आपको दूसरे शामी फोन की तरह आईजर ब्लास्टर भी मिल जाएगा तो यह था शाम करा साइनिंग ओफ